हालो और वल्कम फ्रिंज देख रहे हैं आप नेक्ष्ट नाइन न्यूस स्वागत है आप सभी काई बफर से हमारे शानल में मैं आपकी वोस्ट रप्ती लेकर आए हूँ ये खास प्रोग्राम विजयता पंडित को लेकर जी हां दोस्तों विजयता पंडित एक ऐसी अभी ने जिन्होंने अपनी करियर तो बहतरीन परीके से शुरुआत की लेकिन करियर में बहुत बड़ी सफलता ना मिलने के बावजुद असल जिंदगी में अपने शाथी शुदा सिंदगी में बहतरीन सफलता में लेकिन किसमत को ये भी मनजूर नहीं था खुशाल जिंदगी अपने हस्बिन के साथ गुसारने बाली विजेता को अपने पती को ऐसे दर्द में भी देखना परा था जो उन्होंने सपनों में भी नहीं सोचा होगा कोई भी महिला, कोई भी पतनी, कोई भी जिवन साथी, कोई भी जिवन संगनी भला कभी कैसे चाह सकती है कि उनके पती को दर्द में वो देखे और इतनी जादा लाचार, इतनी जादा मजपूर महसूस करे वो खुद को कि वो उसका दर्द भी मिटा न सके, दर्द बाट भी न सके, ऐसी स्थिती से गुजरी थी विजयता पंडित, आज जो इस अभिनीतरी की नीजी जीवन के दर्द भरी कहानी हम आपके वीच पेश करने वाले हैं, नमस्कार आप देख रहे हैं, नेक्ष्ट नाइन नियोस दोस आज हम आपकी वीच बात करने वाले हैं, असी के दशक की उस अभिनीतरी के बारे में, जो आज फिल्मों से कोसो दूर हैं, जिनके कभी होती थी काफी जादा चच्छा, आज हैं वो बॉलिवर इंडस्ट्री से दूर, मिल्यंस का दिल जितने वाली वो एक्रस जिन्हों ने फिल्म इंडस्ट्री में, असी के दशक में जम कर राज किया, आज वो अभिनीतरीया कोसो दूर हैं इस इंडस्ट्री से, इसमें से एक नाम हैं, आप सभी के बीट टॉप में नजर आ चुकी, वन एन ओनली आपकी फेवरिट विजेता पंदित का, यहां आपको बताना शा आएंगे, विजेता पंदित वो अभिनीतरी है, जिनकी शादी आदेश श्रिवास्तर से साल 1990 में हुई, और साल 2015 में आदेश श्रिवास्तर का कैंसर की वजह से नधन हो गया था, जिसके बाद उनके नधन पर फूट फूट कर विजेता रुई थी, एक्ट्रस होने के आदा तारीफ मिली, अस्तिक के दशक में कुमार गौरव के साथ फिल्म लव स्टोरी में नजर आएं थी विजेता, इसके अलावा मुहबबत फिल्म में अनिल कपूर के साथ उन्हें देखा गया, अमर सांगी में उन्हें स्पॉट किया गया था, दिवाना तेरे नाम का फ लोग नहीं जानते, बेहद खुबसूरत इस एक्रस की जिंदगी, बेहद ही जादा दर्द भरी रही दोस्तों, पती के जाने के बाद इस तरहा रोई थी अबिनेतरी, गड़े लगा कर अमिताब बर्चन को फूट फूट कर रोई थी, विजेता ने शादी के बाद अपने जिंदगी पूरी तरह से बदली, विजेता की हालत अपने पती के जाने के बाद जो हैं काफी तकलीफ दे हुई थी, कहा जाता है कि दुबारा से बॉलिवूद में वापसी को लेकर तैयार हुई थी वो, आदेश श्रिवास्तव के जाने के बाद, जी हाँ, आदेश श्रि जी ने खुद का बहुत दर्द में गुजारा, आदेश को लेकर उन्होंने कहा, आदेश श्रिवास्तव हुद्पली अज़ए वापस लोटना चाहती हुदु, वो बॉजित कुमार गौरव के फिल में राजे इंदर कुमार के फिल में लब स्टोरी में आने के बाद, चार साल बाद वो उन्होंने वापसी की थी, और महबबत फिल्म्स उन्होंने अपनी लब स्टोरी को लेकर वापसी की, आदेश श्री की फेवरिट फिल्मों में से एक है ये, जिसमें उनके पफॉर्मिंस को काफी पसंद किया गया था, उन्होंने लीड जोल प्ले किये जीते ह शान के फिल्में भी, जलजला से लेकर प्यार का तोफान में भी, उन्होंने कहा देर वर लॉट्स उफ आफर बटाई वाज बीजी विथ माई फैमली, बेटे को परवरिश देने में, उन्होंने कहा देकिट्स वेर यंग, बेटा दोनों ही बच्चा उनका था, और उन्हो उन्होंने कहा, मैं एक अच्छे रोल का इंतजार कर रही हूँ, मैं नहीं चाहती की कुछ भी करूँ, मैं चाहती हूँ, कुछ ऐसा करूँ कि एक्टिंग में वापसी को लेकर, लोग कहें कि अच्छा काम किया, 51 साल फिल्म इंडिस्ट्री में काम करने के बाद आधि श्रि तब वो एक्टर बने, म्यूजिक उनके ब्लड में, इसलिए सिंगर और कंपोजर ही उनके बेटे बनना चाहते थे, लेकिन पैशन उनकी एक्टिंग को लेकर भी दे, स्क्रिन में वो नजर आएं, इसका इंतजार है, सूपर डांसर भी है, वो टैलेंटेड भी है, अवितेश की बात की जाएं, तो उनके बारे में कहा जाता है, कि अविनेश की बात छोटे भाई अवितेश है, विजिता की छोटे बेटे, जो 16 साल के, वो फिलहाल कॉलिस कर रही है, प्यानों बजाते हैं वो, और साथ ही साथ फिल्म इंडस्ट्री को जोइन करना चाहते हैं वो जल्दी, और इससे उन्हीं काफी हल्ट भी मिलेगा, उन्होंने कहा कि ओवर हुकम होने में पती की जाने से बहुत मुश्किल लगेगा, अमिताब और शारुक ने काफी कंसोल किया था, और यही उनका परिबार है, यह उनका कहना है, विजेताब पंडित की अगर आप तस्वीरे देखेंगे, उस वक्त की तो आप रो पड़ेंगे, जब आदेश की जाने पर विजेताब बेहत तकलीफ में थी, उन्हें संभालने के लिए परिवार वाले तो थे, परिवार से जादा अमिताब बच्चन ने भी उन्हें पूरा सपोर्ट किया था, रोते वे अमिताब बच्चन को गले लगा कर वो इतनी दुखी हुई थी, कि वो तस्वीर देखकर आज भी लोग काप उठते हैं, ज़र ये तस्वीर देखिए विजेताब बच्चन के भी बहुत करीब रहें, जिसके कारण अमिताब बच्चन ने आदेश की पतनी का पूरा साथ दिया उनकी गुजरने पर, उनकी जो हालित थी उस वक्त अमिताब बच्चन उन्हें अकेला छोडने के लिए बिलकुल तयार नहीं थे, कहा जाता है कि आदेश की जाने के बाद आईशा दुलका ने भी विजेता का पूरा साथ दिया था, जमाने की ये भी एक मश्वूर एक्ट्रेस थी, उस वक्त की ये दड़ भरी तस्विये देखकर, लोग तूट जाते हैं, कितनी जादा वो बदल चुकी हैं, बच्चों की हालत कुछ ऐसी देखने को मिली थी, विजेता के साथ साथ इस मौके पर जब पती को वो विदा कर रही थी, उनकी अंतिम विदाई के दौरां जिसे देखकर लोग काप उड़ते हैं, परिवार में विजेता जब अकेली पड़ गई अपने बच्चों को संभालने के लिए, उन्हें संभालना सबसे ज़ादा मुश्किल था, लेकिन किसी तरह से विजेता ने खुद को संभालने की पूरी कोशिश की थी, आदेश सिब बिमारी की वज़ह से पूरी तरह से टूच चुके थे, और उस वक्त आदेश की जाने से पूरा बॉलिवोर्ड गमगीन महाल में था, देखे और तस्वीरे देखकर आप भी रो पड़ेंगी, हस्ता खिल्खिलाता ये परिवार एकदम से कैंसर जैसे घातक बीमारी की वज़ह से टूट कर बिखर गया था, उसे देखकर लोग रो पड़ते हैं। पर लोटे की ऐसे ही फिल्मों की कहानी आपके बेश पेश करने के लिए तब तक के लिए आप देखते रहे नेक्स्टनाइन न्योस और ऐसे ही एटिटेंवन की दुनिया की सतारों की रहसे में जिन्दगी के बारे में चाहनने के लिए इस चैनल को सब्स्राइब करना और स साथ ही साथ बेल आइकन को दवाना बिलकुर न भूले नमस्कार